रुकते कहां है जब बढ़ जाते हैं ये बढ़ते कदम है ये बढ़ते कदम अंगारों में फूल से खिलते हैं ये बढ़ते कदम बढ़ते कदम बढ़ते कदम रस्तों के बंधन ना माने कोई जगा ना खोती जाने मन्जिल तो मिल ही जाती है कोशिश से हर उलजन सुलजे आज यहा कल कहां बस्ते हैं ये बढ़ते कदम बढ़ते कदम बढ़ते कदम करम जली इसकी मा इसे देखती यह धन देखो बस उससे बैचते सोते जागते उसे की जूतिया मारता है और शराप पी करके भूल जाना जाता है सब मैं तुम्हारे दिल का दर्द समझ सकता हूं जूना बाई यह के लिए तूड़ा की ही पीड़ा नहीं है बलके यहां की हर मा और उसके हर तूड़ा की आप पीती है क्या करूँ? क्या न करूँ? कैसे समझाओ? कुछ समझने को तयार ही नहीं है ऐसे बच्चे या तो अवारा हो जाते हैं यह जिव कत्रे यह बड़े अपराधों में चले जाते हैं नहीं नहीं तूड़ा ऐसे नहीं है पैस शराप की लथे और कुछ नहीं मैं समझता हूँ जुना भाई इसलिए कह रहा हूँ कि एक दिन ऐसा आएगा जब तुम्हारा टूड़ा बिल्कुल ठीक हो जाएगा टूड़ा जैसे को सामने देखकर कोई पम्मी घर परिवार या फिर आलाद के बारे में सोच भी कैसे सकती थी तुम लोग समझ नहीं रहो के टूड़ा का जीवन कितने अंदकार में है किसका जीवन अंदकार में है रे बाबू तो पाटी वाटी का टिकेट कट वालो और मेवाराम की तरह नेतागिरी की खाया करो पमी ठीक कह रही है सोच कर देखो वरना रोजादा एक रो हम समझा देंगे अच्छी तरह और क्या तभी मेवाराम की तरह नेताई भाशन जाड़ते रहते हो ऐसे मत मिलो उनसे दूर हो ये मत करो वो मत करो अपना ना सही बच्चों का भाशिश सोचो जान देवा बीमारियों से दूर हो पर ऐसे लही घंड़ाम करिश्टमाल करो तुम नहीं समझोगी रिहाना, अगर मैं यहां एक जीवन भी गुजार दूना, तुम नहीं समझोगी घर अच्छे से समझाओ, अलकल का तुचल, उठ उठ जा कर भार खेल, आई वड़ी दुनिया जारी सिखाने, पीटी कहीं की ठीक है, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हेरे बच्चों का भविशे भी बिगड़े, तुम्हें क्या कर सकता है, जरो उसकी उमर तो देखो अरे लड़कियो, कमरा खाली करो, तूड़ा पता नहीं क्या गुल खिला कर आ रहा है अरो बज़ा, अरे सुनागा तुमेर तूम से भी कुछ कह रही है, पम्मी, तुही समझा अपने रागर बाबु को अरो भई लेआ, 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 लेआउ, अरे सुनाना ही तुमने अबिसे कमरा खाली नहीं किया, तुमने लेआउ, जरने लेआउ बुक्ता मैं एक खोश्म ऐसा कर दर्सीरे से लगाया है कुछ होशी नहीं रहता क्या कर रहा है क्या नहीं जुना भाई इसने समा की है यह क्या नहीं बला पैदा हो गई यह वो चीज है जुना भाई जो इसे अंदर ये अंदर खुखला करते ही कुछ करिए रागा बाबू मेरी खातिर कुछ करिए उसके यहालन देखे नहीं जा रही हूँ जुना भाई लगता है वक्ता आगया है अब अगर कुछ नहीं हुआ तो बहुत देर हो जाएगी ऐसे हिम्मत में हारो जुना भाई मुझसे जो हो सकेगा मैं करूगा और शायद वैसे ही तुम्हारा बेटा मैं लौटा सकूँ जैसे तुम चाहती हो अब लाचार अब बस्वाग के आशिरवाद हाँ के अरिच्छा को पूरी करें के रागो बाबू मुझे रीहा विलिटेशन सेंटर का पता है मैं इसे वहीं ले जाता हूं आओ तुम लोग मेरी मदद करो उठाव इसे आओ संभाल के संभाल के आँ हाँ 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 बैठो अम्मा अम्मा क्यों चिंता करती हो साब ठीक हो जाएगा हाँ अम्मा तुम्हारी बेटियां तुम्हारे साथ थोड़ी छूड़ेंगी हाँ क्या हुआ नहीं जाता तोच कर भी दिल का पुटता है यहीं चाहिद राप बाबू भी समझाने की कोशिश करते हैं कौन है वो हमारे उनके दिल में टूड़ा के लिए दया है रहा ना सोजा है तुने कभी यूर्वलिन टाइम इस रागव समयत का नशार शुरू किया अभी कुछ ज्यादा समय नहीं हो रहा है तो इसका मतलब जिंदगी के इस अंध्यारे से इसे निकलने में ज्यादा टाइम नहीं लगेगा अपकोर्स हम तो अपने कोशिश करें रहे हैं लेकिन यहां से जाने के बाद यह उनलोगों से दूर रहे जिसके कारने से लट पड़ी है तो अच्छा रहेगा मैं अपनी तरश से पूरी कोशिश करूंगा डॉक्टर साहब अच्छी मिस्तर लागव इस उमर के बच्चे किसी भी वर्थ या किसी भी परिवार से हों जब इनके पेक्षों पर इनके माबाप घरे नहीं उतरते तो इन बच्चों में ड्रक्स, स्मैक, गांजा या चरज जैसी आज़त पड़ी जाती है जी मैं समझ सकता हूं इन बच्चों के माबाप के पास ना तो इने देने के लिए प्यार है न स्ने और ना टाइम एक्जेक्टली और यह अपना वर्थमान भूलने के लिए इस निशे की आज़त का शिकार हो जाती है जिनमें ये तसली ढूंड रहे होते हैं वही उनकी मौत का करण हो सकती है ये शायद नहीं जानते हैं अच्छा मैं रौन पे हूं मैं चलता हूं अगर मेरी ज्रूत पड़े तो मुझे बुला लेना ओके थैंकिए डॉक्र साथ तूड़ा बहुत नाराज हो जुनवाई से बहुत सारी शिकायते हैं उससे तुमें लेकिन ये सब पीने से शिकायते हैं दूर तो नहीं हो जाती अपने नहीं प्रूंगा तो फिर क्यों करते हो ऐसा जिससे जुनवाई और मुझे दोनों को तकलीफ होती है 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 अपने आपको मा बोले होने जुना भाई है है कहा है उसका रो रो के बुरा हाल है तूटा उससे अपने बेटे की हालत देखी नहीं गई जूट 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 और वो खुश होगी ना अपने लड़कियों के साथ पैसा कमा के देती है ना मैं क्या जिरता हूँ तुम उससे पैसे कमा के दो तुम उन लड़कियों को छोड़ देगी कियूँ नहीं देगा व यह ऐसा क्या नहीं है जो तुम नहीं कर सकते अरहां-तुम उझे अपना दोस्त मानों है और मुझे वो सब कुछ कह दिया करो जो तुम किसी से नहीं कहते ए जो ओर हां अपने दिमाग को किसी भले काम में लगाओ तो देखना चूना भाई तुम्हें कितना प्यार करती है इस नहोंगा ना तुम भी तो कुशिश करो फिर देखो कैसे नहीं होता है अच्छा मैं चलू मैं भी चलूँगा नाई अभी नाई अभी तुभे यहीं रहना है मैं आउमान अपने दोस्ते मिलने के लिए जब तुम ठीक हो जाओगे तो हम दोनों यहां से साथ साथ चलेंगे मा तुम्हारी तुम्हारा घर पर इंतजार कर रही है मा अम्मा सुभा से कुछ नहीं खाया कुछ खाओगी क्या पूश्ती क्या है जा जाकर कुछ लेकर आ पता नहीं अब कैसा हाल होगा टूटा का और आगर बाबू भी अभी तक नहीं आए क्या बात है मुझे लगता है मैं गलट चाहीं पर आगया जा बेटी नहीं अम्मा इस वक्त मैं तुम्हें छोड़कर कहीं नहीं जाओगी मर रहीं जाएगी तेरी अम्मा जा पिर में तेल लगा कर मालिश कर दूँ अम्मा नहीं अब कैसी हो अम्मा अब ठीक हो परेशान क्यों होती हो अम्मा ये सब यहां नहीं होगा तो फिर कहां होगा उस दिन तो जैसे अम्मा के जीने की आस ही खत्म हो गए थी उस दिन उसे ऐसा लगा जैसे उसका बेटा उसके हास से निकल गया पर ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ था ये तो तो तुम अच्छी तरह जानती हो क्या जागीर सिंग सचमुच घर बसाना चाहता था तब मैं नहीं जानती थी कि उसके दिल में क्या है तब तो बस ऐसा लगता था जैसे जुना बाई की चार दिवारी के बाहर कोई घर मेरा इंतजार कर रहा है जहां वो होगा मैं होंगी हमारे बच्चे होंगे और एक सुनहरा भविश्य होगा तो क्या जागीर सिंग से पहले भी क्या किसी ने ऐसी आस बंधाई थी कितने आय और चले गए रानी बना के रखने का सपना दिखा गए थी तब फिर तुम वो सब सोचने पर क्यों मजबूर हो गई थी सच बताओ कुछ तो तुम्हारी नारी सुधार की बाते और कुछ पता नहीं जागीरा में ऐसा क्या था कि मैं उसके और खिष्टी ही चली गई और एक दिन जब वो आया तुमने कभी अपना घर बसाने की नहीं सोची जी कैसी बाते करते हो जागीरा क्या हम जैसे हो कभी कभी घर बसता है लो जी क्यों नहीं बसता जी एक रागा बाबू है वो भी हमेशे यही कहते है कि हमारा सुधार होना चाहिए समाज में हमारा मान और प्रतिष्ठा होनी चाहिए वो तुम्हारे आग क्या करने आते हैं जी अरे नहीं वो तो बस सब को समझाते रहते हैं नई-Naghi बाते बताते हैं और नजनी क्या क्या समझाते रहते हैं लेकिन उनकी बाते मेरे पल्ले नहीं पड़ती चलो अच्छा जी नहीं पड़ी लेकिन तुम्हारे बाबू गलत भी क्या करते हैं क्यों जागीरा क्या तुम भी ऐसा ही सोचते हो क्यों ने जी तुम्हें भी पूरा हक है अपना घर बसाने का अच्छा क्या सिर्फ बाते ही करते हो या फिर अमल भी करोगे मैं तुम्हारे मतलब नहीं समझा जी क्या तुम मेरी चैसी का घर बसा सकते हो हाँ तुम अपना मन पक्का करो रास्ता मैं दिखा दूँगा हो सकता है मनजिल हमारी इंतजार में बैठी हो जागीरा लेकिन हम जाएंगे कहा जागीरा कहीं भी चले जाएंगे जी इतनी बड़ी दुनिया है सर छुपाने की जगा कहीं ना कहीं तो मेली जाएगी मुझे तो बहुत डर लग रहा है वो डर को गोली मार्क जी पर एक बहुत बड़ी दिख्कत है जी ओफो अब बताओ ना क्या दिख्कत आ गई है वो क्या है जी के इस चक्कर में मेरे पैसे नहीं बने इसलिए थोड़ा रुकना पड़ेगा अब ये पैसे बीश में कहां से आ गए लो जी घर बसाने चले है और पास पैसे नहीं तू भी कमाल की बात करती है पमी अच्छा इसकी चिंता तुम मत करो वो सब इंतिजाम मैं कर लोगी नहीं मुझे अच्छा नहीं लगेगा जी जो कुछ मेरे पास है वो सब तुम्हारा ही तो है जागीरा और मेरे पास इतना है कि कुछ दिन आसानी से काम चल जाएगा तू कहती है तो माल लेता हूँ पर वो क्या है पमी मेरा दिल गवाही नहीं देता फिर भी जैसा तू समझे ठीक है अच्छा बताओ कब चलना है ऐसा करते हैं जी के तब फिर क्या चागीर सिंग वापस है हाँ उसी राच जैसे जागीरा ने तै किया था हमने जुनावाई का कोठा छोड़ दिया जागीरा ने वही नीचे ट्रक खड़ा किया था और वहां से हम यहां सुजानपूर आ गए हमने एक छोटा बगर सुन्दर सा घर बसा लिया पम्मी के घर परिवार के सपने को मनो जमीन मिल गई थी हाकिकत से जुड़ा वो सपना सपना नहीं था बहुत खुश थी पम्मी तोनों जाहन की खुशिया इश्वर ने जैसे जागीरा की शक्ल में उसकी जोली में डालती हो एक साल पूरा भी नहीं हुआ था कि सूरज आ गया सूरज? मेरा सूरज पम्मी और जागीरा का बेटा मगर उनी दिनों कहीं पम्मी का सपना टूपने लगा क्यों? तुम्हें ऐसे क्यों लगने लगा? जागीरा की रूची कम होने लगी थी अब वो पहले जैसे जागीरा नहीं रहा था और एक दिन तो एक सवाल ऐसा उठा जिसमें घर में कलेश का रूप ले लिया देख दिमाग के वहम को जादा बढ़ावा मत दे वहम नहीं है जो कह रही हूँ वही सच है दिमाग खराब हो गया है तेरा चलो दिमाग खराब हो गया है यही समझ कर बता दो कि तुम मुझे आप पहले जैसा प्यार क्यों नहीं करते देखो एक ट्राइवर के जिर्दगी ऐसी होती है तब समझती हूँ मैं सूरज के आने के बाद ना तो तुम्हें मैं अच्छी लगती हूँ और नहीं मेरा चिस्ट वह बार बार एक ही बात की रख लागाना जूरी है क्या मुझे भी हजारों काम है अब यहां बैठकर तेरे बालों में सितारे भी रोता रहू मुझे नहीं होगा सुन लिया हाँ हाँ सुन लिया बड़े एशो आराम दे रखे है ना एशो आराम ओए एशो आराम जब सारे जुना बाई के कोठे बढ़ी थे तो यागर रहना ही थी गल्ती हो बेठी थी उससे आओ बही आओ तुमारा इंताब कर दा था वही और रोशन प्राब एट तो सही हो हम तो मेंशे ही त्यार रहते हैं यावी माल्ते दी पहली तार आप पाट लिया है वह यह वह उत्तों नम्कीन पकॉड़े था आप गलास लेकर आप हुआ है कि अधियर अधान है अधिजियर अधिया कोई चाहरा जिसका लिए है इस ते ही घचक लेगा अपना गिलाज लिया भाटि तक पक अधाना वे शराव खुद कभी नशानिकरती तुझे इतना तुझे क्या हुआ तेलिया मलाईया दी वो तिला शरापादी तेलिया मलाईया दी वो तिला शरापादी तो आई चड़ती है ते पहंगा पहंगा पचती है हँआ हडा़ हड्यप कर दो जा चाहँ है मैं तो काम पर चलता हूँ नहीं तो शेट पगार काट लेगा पैस ना जकीरा गोली मार कामनू यारों के साथ बैढने का मौका फिर कम मेलेगा काम तो काम ही है भई काम पर तो जाना ही है अच्छा सुनो जा रहे हो तो इन सब को अपने साथ लेकर जाओ जादा हुकम मत चला नहीं लेकर जाता समझे सुनो सुनो मौनी बनाड़ा जगीर सी तू अथे की कर रही है ओ एदर आ जगीर दीरानी तेसा दीरानी क्यों है करता रहे मैं कोई गलत क्या ना ना मेरे प्रावा ना तू तेस तोने तस्वा के वर की का लिकित्ती है सुनो कान खोल कर सुन लो अगर दो मिनिट में तुम लोग यहांसे बाहर नहीं निकले तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा जागीरे दीरा खायल दे तेवर ता वेखर जागीरे को तो मैं बाद में देख लूगी पहले तुम तुम और तुम निकले या से बाहर मुफद खोल जागीरे के पिठ्ठू निकले या से बाहर निकलो मुफद थाइब तुम निकले तुम्या जागीरे के पिएिए z sectors इतने देलों से तुझे देख रहे है यहां बैठके किसकी राज देखती है तो यह तरह मरत का है उसी कंट जार करती है क्या ए बता ना क्या बात है कुछ नहीं बस यूहीं वो ट्रॉक ड्राइवर है न तो दुनों दिन बाहर रहना पड़ता है देख जब जूट ना बोला जाए तो बोलना भी नहीं जाए उस रात ऐसा कुछ जरूर हुआ था जो तेरा मरत लौट कर नहीं आया देख बहल जो तु हमें अपना हिदैशी मान तो छुपाती क्यों है चल बतादे फेटा फेट वो छोड़कर चला गया है अब लाटकर नहीं आएगा अच्छी की परवरिश भी करनी है हो सके तो कोई काम दिलवादो यहां सुजानपुरा में सुजानपुरा में काम ही क्या निकलता है यह तो तुझे पता ही चल गया हो वही दिलवादो वह सब तेरे बसका नहीं है क्यों देख वो काम ना घर गरस्ती वालों के लिए नहीं है लेकिन ऐसा कौन सा काम है जो तुम कर सकती हो और मैं नहीं तो छोड़ना तेरे से नहीं होगा अच्छा ठीक है कहीं और काम दिलवादो देखो बेहन तुम जाकर चं चंदरभान बाबू हाँ मैं ही चंदरभान है कहो क्या काम है मैं ही सुजानपुरा में रहते हूं जानता हूं तुम्हें कई बार देखा है मैंने शायद तुमारा पती ट्रक डाइवर है हाँ कोई काम मिलेगा काम क्या खेतों में अगर मिलेगा तो कर लोगी तुम्हारा बच्चा है और बहुत छोटा है ये काम बहुत महनत का है यहां सूरज को जेलना पड़ता है एक सूरज के लिए दूसरे सूरज को जेल लोगी बस आपको एक काम दे दीजे अरे बाबा ये काम चाहे तुम नहीं कर पाओगी तुम मेरी बास समझने की कोशिश क्यों नहीं करती है बच्चे पर तो तरस खाईए बाबू इसके पेट में कुछ चाहे इसे ये काम चाहिए मैं तुम्हारी मजबूरी समझता हूं लेकिन भगवान के लिए मुझसे ये पाप मत करवा कोई छो सारा बदन में चुल दया है कहां से दूद्ध मिलाओ तुखे नहीं बिद्धा फुड़ा सपी में बिद्ध नहीं करते हैं फुड़ा आस्रा हो जाएगा नहीं सुकावी रात सारी रात भूस से तड़पता रहेगा चंद्रभान के पाक गई थी कोई बात बनी अरी मैं पूठ रही हूँ चंद्रभान ने कोई काम दिया तुझे नहीं इस पर तरस खा रहा था कहता था इतने छोटे बच्चे के साथ कैसे काम करोगी जोटा है तो कि इसको पेट नहीं है तो फिर रो क्यों रहा है कुछ पीता क्यों नहीं वह इस मा की वालाद है न इसे दूट चाहिए दूट चाहिए तो फिर ये क्या है इसे चावल का घोल है ये तो इसी पेट कैसी मा है तुछ मा कहा हो तुश्मन हो इसकी अब अगर कोई काम नहीं देता इसमें मेरा क्या सुसुल है। पाल नहीं सकती थी तो पैदा क्यों क्या था इसे। क्या पता था। कि नसीद में ऐसे दिन भी लिखे है। अब तो पता चल गया। गलागोट देश का। सारा कलेशे बिढ़ जाएगा। तुने पताने क्या सोचा है, मुझसे तो देखा भी नहीं जाता नौ महीने पेट में पाला है इसे, देखा मुझसे भी नहीं जाता परखा, तेरे कहने से पहले इसको इसका गलग होट देती अरे बुड़ी ठुट्टी धंदा करने वाली भी आस अलाग का पेट पाल लेती है और फिर तेरे बदन में, हाँ हाँ, बोल लाँ, जो क्यों में देखा और फिर तेरे बदन में तो बहुत ताप है पता, कहां मिलेगा इसका इस बात, इस बात फिर से मैं सब कर लूँगा इससे पहले भी तो शरीफ जादी बनके, घर घरस्ती बता दिकी खूर कर बैठी थी और सब कुछ छोड़कर चलिया इती तब क्या पताता मुझे, कि घर, परिवाद, अती, आदश, इस सब खोगली बाते होती है और साथ, खुशों के इस समाज में एक खिलोना भर है बहुत चोट खाई लगती है तू चल उम्र की बंदिश कभी न मानें कर गुजरें जो मन में ठालें धूप च्छाओं का जीवन इनका धूप च्छाओं का जीवन इनका धर्द पर आया इनका अपना देख दो पहरी कहा रुकते हैं ये बढ़ते कदम बढ़ते कदम बढ़ते कदम भुबंभ झायव विस